स्लाम अलेकुम दोस्तों एक नए वीडियो में वेलकम ओलोफी दोस्तों इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ क्या बीए चाइनीज की दोस्तों जो कट ओफ थी सारे स्टुवेंट्स के नाम उनके मार्क्स में आपको दिखाऊंगा लिस्ट भी आपको सामने आ जाएगी जहां पर आपको पता सल जाएगा के जेनरल में ओबी सी नॉन क्रीमिलेयर एंड एस्टी की डेव्लू एस काटेग आगे बढ़ने से पहले प्लीज सब्सक्राइब चैनल ताकि आप तक और ज्यादा वीडियो मेरी पहुच्छती रहें चलते दोस्तों लिस्ट की सब्सक्राइब आपको लिस्ट दिखाता हूं इस अच्छी निवस्टी सेंट्र निवस्टी है और इनका जो है स्पेशलाइ सब्सक्राइब को यह सिर्फ हैदरबाद केंपस में ही रन होता है यह आप देख लीजे हाइस स्कोर था 75 नंबर वन रैंक नंबर टू दोस्तों यह जो नाम है यह मेरा नाम है यह मैं हूं फैसल देशान मैं सीट छोड़ूँगा तो मौका है किसी और को मौका मिल जाएगा एड्मिशन लेने का अगर आपको मैरी कोचिंग जॉइन करने ही है तो आप मुझे नंबर दिया होगा मेरा वीडियो में वहां मुझे आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं सेकंड रांक मेरे यह यह मेरा नंबर है यह मेरा ही नाम है मैं यह वीडियो बना रहा हूं दोस्तों उसके पेपर काफी टफ था इस बार के दिनलोंड दिया होगा इंग्लिश पार्ट इंग्लिश पार्ट वस वेरी डिफिकल्ट वह आसान नहीं था बागी और पार्ट में पन्दावी सवाल चगा से मुश्किल आपको दी गए तो इस तो इसलिए कट आफ काफी जादा काफी काफी जादा कम कट आफ है पिर्थिभा यादव 58 आपका प्रिये विस्ता यादव है 53 दया निशान कुमा वर्म 50 नहीं 50 कट आफ रही है OBC non-creamy layer again I will say it is very low because paper was really difficult next we go to SC section SC section there are only two students one is Rohit Kumar and second one is Anush Kumar scores are also there in front of you it's true Rohit Kumar scored 56 and you can see the gap 9 marks gap which is really high so 47 was the cutoff marks for SC student in BA Chinese at if you last also ST ST में आप देख रहे हैं यहां पर भुकिया प्रसाद हैं बहुत जादा कम 39 ST में जानते हैं कट आफ काफी लो रहती हैं और नेक्स राजुकुमार गें 38 तो यहां पर almost 40 पर सेंट पर यह लो क्वालिफाय कर गया बाकी आप देखें जेनरल में इनके साफ़े डबल कट आफ है आ जो हाय स्कूर में डबल है और मुस्ट लेकिन कट अफटी नाइन आपको यहां पर देखें नाइन ऑस तूबर को जो भी गाइडलाइन है वहां आपको भी आपको भीजना है यह मेल है यह आपको सारे अपने डॉकुमेंट के पाद सब चैक होने के बाद नौ तारीख को जो है आपको एक बारा तारीख को सारे आपको document scrutiny होने के बाद जो finalist आएगी बार अक्तूबर को आएगी जहां पर fee payment करने के लिए आप से कहा जाएगा देयर you can submit और office of deposit कर पाएगी अपने सारे cut-off आपको आए हो वीडियो कसंद आपको आए अगर आई है तो लाइक कर देजिक शानल को शेर्य कर देजिक आखि को और बहुत सारी वीडियो स्टैप की मेरी लगतार मिलती रहे मैं आप से मिलूँग अगली वीडियो में पुदा अपरोपन्स